नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। राजस्थान में साल 2023 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और इन विधानसभा चुनाव से पहले ना सिर्फ कांग्रेस पार्टी में कलहा मची हुई है, बल्कि ये कलहा तो अब भारतीय जनता पार्टी में भी देखने को मिल रही है। जहां एक तरफ मौजूदा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट के बीच सीएम पद की दावेदारी को लेकर जंग छिड़ी हुई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जल्द ही आलाकमान sonia gandhi से मुलाकात करेंगे और 3 जनवरी से पहले, यानी कि यूपी में भारत जोड़ो यात्रा के प्रवेश करने से पहले इस पर अपना फैसला सुना सकते हैं कि आखिरकार सीएम पद की दावेदारी के लिए किसे आगे किया जा सकता है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो सचिन पायलट ने जैसा कहा था कि दिसंबर के अंत तक फैसला सुनाया जा सकता है, तो शायद यहां पर फैसला सुनाया जा सकता है। लेकिन जो गहलोत गुट के जो विधायक हैं, इक्यानवे विधायक, उन पर अभी तक विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने अपना फैसला नहीं सुनाया है। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर कांग्रेस में तो कलह मची हुई है और यहाँ पर सवाल यही खड़ा होता है कि साल 2023 में मुख्यमंत्री पद की दावेदारी के लिए किसे आगे किया जाएगा। लेकिन बीजेपी की तरफ अगर गौर किया जाए तो बीजेपी ने साफ तौर पर यहाँ पर यही कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर ही चुनाव लड़े जाएंगे और ये यही बात देखा जाए तो मध्य प्रदेश में भी सुनने को मिल रही है। लेकिन अब देखा जाए तो यहाँ पर पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा समय में विधायकों की रेस में सबसे आगे चल रही वसुंधरा राजे को लेकर सियासत तेज हो चुकी है। अब यहाँ पर वसुंधरा राजे के जो समर्थक हैं वह भी मांग करते हुए नजर आ रहे हैं कि मुख्यमंत्री पद की दावेदारी के लिए उन्हें आगे किया जाए, जिस तरह से पायलट के समर्थक मांग करते हुए चले आ रहे हैं। इस पर हम राय लेंगे हमारे सहयोगी दीपक से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है, क्योंकि वसुंधरा राजे को लेकर अगर बात की जाए तो गुजरात में जिस तरीके से स्टार प्रचारक के तौर पर तमाम नेताओं को उतारा गया, लेकिन उस लिस्ट से भी वसुंधरा राजे का नाम हटा दिया गया था। लेकिन बीजेपी के जो पोस्टर्स लगे गए थे राजस्थान में, उसमें साफ तौर पर यहाँ पर अमित शाह और पीएम मोदी के पोस्टर्स लगाए गए, उन पोस्टर्स में भी वसुंधरा राजे को नहीं लगाया गया। और यहाँ पर देखा जाए तो अंदरूनी तौर पर यही देखने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं वसुंधरा राजे से नाराज चल रहे हैं और पी यहाँ पर देखा जाए बीजेपी साफ कर चुकी है कि राजे को आगे नहीं रखना है, लेकिन यहाँ पर समर्थक मांग कर रहे हैं। तो क्या वाकई में आने वाले समय में वसुंधरा राजे को एक बार फिर से आगे किया जा सकता है, जो मांग उठ रही है?
देखिए, दो बारी राज्य की मुख्यमंत्री रह चुकी vasundhara raje 2013 से 2018 तक जिस तरीके से उनका कार्यकाल चला, सरकार रिपीट नहीं करा पाई, उन पर ये लांछन लगा। इससे पहले भी सरकार रिपीट नहीं करा पाई थी, ये एक रिवाज की वजह से हुआ, लेकिन vasundhara raje को सरकार रिपीट करानी चाहिए थी, ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन जिस तरीके से कहा जाता है कि कांग्रेस में दो गुट बटे हैं, वैसे ही बीजेपी में 10 से 12 गुट बटे हुए, ऐसी जानकारी सामने आती है। तो vasundhara raje को बड़ी मुश्किल से आगे किया जा सकता है, लेकिन vasundhara raje जैसा कि हम सब जानते हैं दो बार राज्य की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं और ऐसे में उनका कद लगातार बढ़ता जा रहा है। तो क्या मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं या लोकसभा चुनाव के लिए उन्हें लड़ाना चाहिए? क्योंकि कई नेताओं का यह भी कहना था कि vasundhara raje की जो काबिलियत है उनको दिल्ली की राजनीति में सक्रिय हो जाना चाहिए और जो तमाम युवा नेता हैं उनको आगे कर देना चाहिए, क्योंकि सरकार रिपीट होना भी बड़ा मुश्किल होता है। कांग्रेस की सरकार को चुनौती देना भारत जोड़ो यात्रा के बाद और थोड़ा मुश्किलात भरा हो जाएगा। तो ऐसे में राजे को फिर से ना आजमाते हुए किसी और चेहरे को आजमाए और वहां पर से vasundhara raje को आगे बढ़ा दे लोकसभा चुनाव के लिए।
अगर vasundhara raje को आगे किया जाता है और कांग्रेस की तरफ से sachin pilot होते हैं, तो क्या sachin pilot यहाँ पर राजे को हरा पाने में कामयाब हो पाएंगे?
जी देखिए, बड़ा मुश्किल काम रहेगा क्योंकि एक समय पर खबरें भी कुछ ऐसी थी कि बीजेपी के साथ sachin pilot जाना चाह रहे थे, लेकिन राजे की वजह से ही वहां नहीं गए थे क्योंकि उनको पता है कि वहां पर सीएम चेहरा पहले vasundhara raje का मौजूद है और पायलट वहां जाते बीजेपी की तरफ तो उनके लिए बड़ी मुश्किलात हो जाती कि वो सीएम चेहरा बन पाते या नहीं बन पाते, क्योंकि पायलट को इतनी आसानी से स्वीकार बीजेपी के नेता नहीं करते। लेकिन रही बात पायलट और राजे के आपसी लड़ाई की, इनके बीच की मनमुटाव की और साथ ही साथ राजनीतिक लड़ाई की, तो अभी देखा जाए जिस तरीके से कद चर्चाओं को लेकर जारी रहता है, सोशल मीडिया की बात करें तो पायलट की चर्चा रहती है, लेकिन अगर जमीनी स्तर की बात करें तो vasundhara raje भी कम नहीं है।
जैसा कि यहाँ पर दीपक ने अपनी बात रखी और साफ तौर पर उन्होंने सवाल खड़ा कर दिया कि कहीं ना कहीं यहाँ पर एक तगड़ी भिड़ंत देखने को मिल सकती है। अब देखना यही दिलचस्प होगा कि बीजेपी की तरफ से किसे आगे किया जाएगा, क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़े जाएंगे। क्या यहाँ पर जनता रिवाज को कायम रखेगी? क्या यहाँ पर त्रिकोणीय महामुकाबला जो देखने को मिलेगा, यानी कि आम आदमी पार्टी भी इस महामुकाबले में उतरती हुई नजर आएगी? देखना दिलचस्प होगा कि जीत किसकी होगी साल 2023 में। फिलहाल देखा जाए तो यहाँ पर इंतजार sachin pilot के लिए ज्यादा से ज्यादा किया जा रहा है, लेकिन इस पर आपकी क्या कुछ राय है? क्या अब मुख्यमंत्री sachin pilot को होना चाहिए या फिर किसी महिला को मुख्यमंत्री होना चाहिए राजस्थान का? या आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।